जिला सिर्मोर में एक नहीं दो नहीं बलकि 16 कैटेगरी में टीबी रोग्यों की स्क्रीनिंग की जाएगी इसके लिए स्वास्थ एवं परिवार कल्यान विभाग जिला सिर्मोर में 100 दिन का एक विशेश अभ्यान जल्द शुरू करने जा रहा है दरसल ये कारिय टीबी उनमूलन को लेकर किया जा रहा है ताकि निर्धारित लक्षे के मताबिक देश समीत पर देश को रोग मुक्त किया जा सके अभी फिलहाल वर्तमान में जिला सिर्मोर में 700 के आसपास टीबी के रोगी है ऐसे रोगियों की संख्या समय समय पर कम और ज्यादा होती रहती है क्योंकि उपचार के बाद मरीज स्वस्त होते रहते हैं इस विशेश अभ्यान को लेकर स्वास्थ एवं परिवार कल्यान विभाग जिला सिर्मोर की रिव्यू मासिक बैठक में भी विस्तार से चर्चा की गई नाहन से हमारे समवाद दाता जितेंद्र ठाकुर की रिपोर्ट टीवी की मासिक रिव्यू बैठक है तो टीवी को लेकर पिछले महीने के सारे जो कारेकरम हुआ है उनका लेखा जो खालिया गया उन पर चर्चा की गई विशेश तोर पे एक हंडर डेज कंपेइन शुरू हो रही है जो कि बस शुरू ही होने वाली है जिसमें हम लोग एक पॉपुलेशन है, सोला गृूप है, सोला कैटागिरीज है जिनके घर घर जाके उन्हें स्क्रीन करेंगे, उन्हें स्क्रीन करने के बाद अगर अगर अवरक्षकता होई तो उनके स्पूटम के टेस्ट करेंगे और वो टेस्ट भी माइक्रोस्कोपी से नहीं होंगे, cvnaught या true not से होंगे ताकि अगर specificity ज्यादा हो सके और अगर म्रीज को बिमारी है तो एक अदम पकड में आ सके इसमें हम जेल कवर करेंगे इसमें हम re-addiction centers कवर करेंगे हम orphanages कवर करेंगे हम hostels कवर करेंगे हम police lines भी कवर करेंगे जहां भी लोग low setting में रहते हैं सको पर करेंगे इसके इलावा जो टीवी के म्रीज के घर के लोग हैं उनको कवर करेंगे जो diabetes स्कर इस चीज़ के patients हैं उनको कवर करेंगे जो kidney के patients हैं या cancer के patients की continuar गहांकि इंस नोगों का सब के कवर करना और जिनकी अवर्ष्यक्ता होगी उनके हम एक्सरे करेंगे जिनकी अवर्ष्यक्ता होगी उनके हम बल्गम की जाच करेंगे यह गए हैं कि ऐसे मरीजों को जो भी DTBC scoring जिनकी एक से ज़ाद आती है उनको विशेश ध्यान दिया जाए और उनको दाखिल किया जाए